S S O single sign on, ये क्या होता है समझ लेते हैं इस छोटे से वीडियो में बहुत जल्दी। S S O जो कि है single sign on, ये एक authentication और access control की प्रक्रिया है जिसका इस्तेमाल कई अलग अलग applications और services में एक बार लॉगिन करके उन सब तक पहुंचने के लिए किया जाता है। इसका मुख्य उद्देश्य है यूजर्स को अलग अलग यूजर नेम्स और पासवर्ड्स या क्रीडेंशियल्स याद रखने की चिंता से मुक्त करके उन्हें एक ही authentication source से मल्टीपल applications और services तक पहुंचने की अनुमति देना। तो ये एक authentication और access control की प्रक्रिया है जिसका इस्तेमाल कई अलग अलग applications और services में एक बार लॉगिन करके उन तक पहुंचने के लिए किया जाता है। ओके, S S O के मुख्य पॉइंट्स हैं ये। पहला तो है एक ही लॉगिन, जो मैंने बताया अभी। S S O के माध्यम से यूजर्स को एक ही लॉगिन क्रीडेंशियल्स जैसे कि यूजर नेम और पासवर्ड, इनका इस्तेमाल करके मल्टीपल applications और services तक पहुंचने की अनुमति मिलती है। इससे उन्हें अलग अलग लॉगिन क्रीडेंशियल्स याद रखने की जरूरत नहीं होती है। ओके, दूसरा है सिक्योरिटी। S S O platforms जैसे कि एस ए एम एल जो कि है सिक्योरिटी असर्शन मार्कअप लैंग्वेज, या ओ ऑथ, ये स्ट्रॉन्ग ऑथेंटिकेशन और सिक्योरिटी फीचर्स प्रोवाइड करते हैं। इससे यूजर अकाउंट्स की सुरक्षा बढ़ती है। तीसरा है यूजर कन्वीनियंस। S S O आपके यूजर्स के लिए सुझाव देता है और उन्हें कन्वीनियंस प्रदान करता है क्योंकि उन्हें अलग अलग सर्विसेज के लिए अलग अलग लॉगिन क्रेडेंशियल्स याद रखने की चिंता नहीं होती है। चौथा है सेंट्रलाइज्ड मैनेजमेंट। S S O एक सेंट्रलाइज्ड आइडेंटिटी मैनेजमेंट सिस्टम के रूप में काम करता है। इससे एडमिनिस्ट्रेटर्स को यूजर अकाउंट्स को एक ही स्थान में मैनेज करने और एक्सेस कंट्रोल को सुधारने में मदद मिलती है। पांचवा है cross platform compatibility. S S O अक्सर क्रॉस प्लेटफॉर्म होता है, मतलब कि अलग अलग applications और सर्विसेज, चाहे वो ऑन प्रीमाइसेस हो या क्लाउड बेस्ड, इनके बीच में यूजर ऑथेंटिकेशन और ऑथराइजेशन को इंटीग्रेट करने में मदद करता है। ओके, तो ये होता है क्रॉस प्लेटफॉर्म कंपैटिबिलिटी। छठवां है session management. S S O session management को भी संभाल सकता है, जिससे यूजर ऑथेंटिकेशन सेशंस को ट्रैक किया जा सकता है। कुछ S S O के प्रसिद्ध प्रोटोकॉल्स हैं ये, एक तो है S A M L, security assertion markup language. S A M L एक X M L based authentication और ऑथराइजेशन प्रोटोकॉल है जो यूजर आइडेंटिटी और एट्रीब्यूट्स को अलग अलग वेब एप्लीकेशंस के बीच में शेयर करने के लिए इस्तेमाल होता है।
फिर O auth, open authorization. O auth एक ओपन स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल है जो थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस को लिमिटेड एक्सेस परमिशन देता है आपके यूजर अकाउंट्स के बिना उनके क्रेडेंशियल्स को शेयर किए। ओके, फिर open I D connect. Open I D connect एक आइडेंटिटी लेयर है जो ओ ऑथ टू पॉइंट ज़ीरो पर आधारित है। इससे यूजर्स अपनी डिजिटल आइडेंटिटी को अलग-अलग ऑनलाइन सर्विसेज में शेयर कर सकते हैं। SSO सिस्टम्स अक्सर ऑर्गेनाइजेशंस, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस और ऑनलाइन सर्विस प्रोवाइडर्स के लिए उपयोगी होते हैं, जिससे यूजर्स को सीमलेस एक्सेस प्रदान किया जा सके। ओके, तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स में बताएं कैसा लगा, कोई सवाल हो तो पूछें। जिस किसी ने भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस नहीं किया है प्लीज़ कर लीजिए। बेल आइकन प्रेस करने पर ही आपको न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती हैं। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही। धन्यवाद।